दोस्तों, जब हम zerodha kite में लॉगिन करते हैं तो यहाँ पर पहले मैं लॉगिन कर लेता हूँ। तो लॉगिन करने के बाद में जब हम यहाँ पर इसको जैसे ये जो आप एरो जैसा देख रहे हैं, यहाँ पर जब हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर हमारे जो यहाँ पर कुछ आप में पहले से शो कर रहा होगा। मेरे केस में यहाँ पर एक पीएफसी शो कर रहा है, एक निफ्टी फिफ्टी का इंडेक्स शो कर रहा है। तो हम में से बहुत से लोगों को दिक्कत होती है कि ये जो चीज़ें दिख रही हैं इसको हम चेंज कैसे करें, ठीक है। तो इसी के बारे में हम लोग इस वीडियो में बात करने वाले हैं। बहुत ही इजी है इसको चेंज करना, क्योंकि हमें पता नहीं होता है, इसीलिए हमें प्रॉब्लम होती है, हम जान नहीं पाते कि हम इस चीज़ को किस तरीके से बदल सकते हैं। चलिए अभी हम आपको इस चीज़ को करके दिखाते हैं। अभी आप देख लीजिए यहाँ पर निफ्टी फिफ्टी है और पीएफसी है। तो अभी हम क्या करेंगे, यहाँ पर सेंसेक्स लगाएंगे और यहाँ पर लगा देंगे बैंक निफ्टी, ठीक है। तो अभी हम यहाँ से पहले चले आते हैं बैक, यहाँ क्रॉस पे हमने ऐसे क्रॉस कर दिया। तो कोई भी आप वॉच लिस्ट अपनी ओपन कर लीजिएगा। यहाँ पर आप देख रहे होंगे मेरा वॉच लिस्ट वाला सेक्शन सेलेक्टेड है। तो यहाँ पर मेरा एक मैंने वॉच लिस्ट बना रखी है नियर फेयर वैल्यू, तो इस पर आपको ध्यान नहीं देना है। सिंपली जो ये सर्च वाला ऑप्शन है यहाँ पर आपको टाइप करना है। मेरे केस में मैं इंडेक्स लूँगा, जैसे कि सेंसेक्स लूँगा, बैंक निफ्टी लूँगा। आप किसी स्टॉक को भी वहाँ पर स्पॉट कर सकते हैं। तो पहले हम इंडेक्स को करके आपको दिखाते हैं। अभी यहाँ जो सर्च वाला बटन आप देख रहे हैं, इस पर ऐसे मैं टैप करूँगा और यहाँ पर मैं टाइप करूँगा Sensex, S E N S E X, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखिए इंडाइसेस लिखा हुआ है और ये लिखा हुआ है सेंसेक्स, और इसके बगल में ये प्लस का निशान है, हम यहाँ पर टैप करेंगे। चलिए मैंने यहाँ पर टैप कर दिया, ठीक है। एक और हम इंडाइसेस वहाँ पर ऊपर की ओर ऐड करेंगे, जैसा अभी मैंने आपको पहले दिखाया था। तो उसको भी हम यहाँ पर जो हमारा ये सर्च वाला है यहाँ पर सर्च करेंगे बैंक निफ्टी इंडाइसिस। जैसे ही बैंक निफ्टी हम डालेंगे तो यहाँ पर इंडाइसिस ये ऑप्शन हमें मिल गया है। तो यहाँ पर हम करेंगे प्लस वाला जो निशान है यहाँ पर करेंगे टैप, ठीक है। तो हमने यहाँ टैप कर दिया, आप देखेंगे यहाँ पर ग्रीन कलर में टिक का निशान लग गया। यहाँ से ऊपर से हम बैक चले आए। तो यहाँ पर आप देखेंगे जो दो मैंने इंडेक्स यानी कि सेंसेक्स और निफ्टी बैंक को मैंने यहाँ पर अपने वॉच लिस्ट में ऐड कर लिया है, ठीक है। और ये थोड़ा सा नीचे करता हूँ तो ये हमारी वॉच लिस्ट वाला है, ठीक। अभी क्या करना है, जैसे कि पहले हम सेंसेक्स को लगाना चाहते हैं एग्जाम्पल के तौर पर, और सेंसेक्स को हम कहाँ लगाना चाहते हैं, लगाना चाहते हैं हम स्पॉट वन पर। ये स्पॉट वन होता है, ये स्पॉट टू होता है। अगर आपको जैसे सेंसेक्स को मैं स्पॉट वन पे लगाना चाहता हूँ तभी मैं दिखाऊंगा किस तरीके से आप इसको कर सकते हैं। अगर आप स्पॉट टू पे लगाना चाहेंगे, यहाँ पर अगर सेंसेक्स को लगाना चाहेंगे तो आपको उस तरीके से चुनना होगा।
ठीक है। तो चलिए यहाँ से मैं फिर से इसको क्लोज कर देता हूँ। जो ये सेंसेक्स यहाँ पर है, ये पूरा ऑप्शन है, यहाँ पर कहीं पे भी आपको टैप करना है, सिंगल टैप कर दीजिए ऐसे, ठीक है। टैप करने के बाद में इसको धीरे से ऊपर की ओर उठा के ले आइए और यहाँ पर आपको नीचे की ओर ऑप्शन दिख रहा होगा pin to overview spot one spot two. मैं इसको क्योंकि स्पॉट वन में लगाना चाहता हूँ तो इस पर मैं टैप करूँगा, ठीक है। तो चलिए इस पर मैं टैप कर देता हूँ। तो जैसे ही मैंने इसको टैप किया है तो आप यहाँ पर देखेंगे जो कि निफ्टी था चेंज होकर के सेंसेक्स में बदल गया है, ठीक। अब हम जो हमारा ये स्पॉट टू जो खाली है यहाँ पर हम बैंक निफ्टी को लगाते हैं, तो सेम प्रोसेस है। यहाँ से फिर से इसको क्रॉस कर देंगे, यहाँ पर हमने क्रॉस कर दिया और ये जो हमारा निफ्टी बैंक आप देख रहे हैं यहाँ पर कहीं पे भी टैप करिए, सिंगल टैप, इसको सरकाते हुए ऊपर की ओर आइए और यहाँ पर स्पॉट टू कर दीजिए, ठीक है। तो हमने स्पॉट टू पे ऐसे क्लिक कर दिया तो आप यहाँ पर देखेंगे हमारे निफ्टी बैंक और सेंसेक्स ये दो हमारे जो इंडाइसेस हैं ये दोनों यहाँ पर ऐड हो गए हैं हमारे ट्रैक करने के लिए। सेम प्रोसेस से आप किसी स्टॉक को भी यहाँ पर ऐड कर सकते हैं, चाहे तो स्पॉट वन पे ऐड कर लीजिए, चाहे तो स्पॉट टू पे ऐड कर लीजिए। तो क्योंकि बहुत से लोगों को इसमें प्रॉब्लम आती है और यहाँ पर वो ऐड करके ट्रैक करना चाहते हैं अपने पसंदीदा इंडेक्स, कुछ लोग सेंसेक्स को ट्रैक करना चाहते हैं, कुछ लोग निफ्टी को ट्रैक करना चाहते हैं, कुछ लोग बैंक निफ्टी को ट्रैक करना चाहते हैं कि एक नज़र में उनको वहाँ पर दिख जाए टैप करते ही। तो इसीलिए इस वीडियो को मैंने बनाया है जिससे कि आपको सहूलियत हो, जिनको पता ना हो इस बारे में उनके लिए। तो उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।